Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, मैं आप लोगों के सामने फिर से हाजिर हूँ राजस्थान का और एक प्रीवियस ईयर का पेपर लेकर। इस पेपर में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर किया गया है और मैं आप लोगों को ये 100% गारंटी देता हूँ कि Rajasthan CET ग्रेजुएशन लेवल और इंटर लेवल के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चन के आंसर देने का। दो से तीन सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। आज के इस सेशन में पहला क्वेश्चन रहेगा, जेंटलमैन एग्रीमेंट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य नहीं है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दूसरा। इसका संबंध झालावाड़ रियासत से है। दूसरा क्वेश्चन देखेगा, प्राचीन ऐतिहासिक स्थल आश्रम पट्टन की आधुनिक पहचान है। प्राचीन ऐतिहासिक स्थल आश्रम पट्टन की आधुनिक पहचान है केशव राय पाटन। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। तीसरा क्वेश्चन देखेगा, सत्रहवीं शताब्दी के सिसोदिया राठौड़ गठबंधन में मेवाड़ का शासक कौन था? सत्रहवीं शताब्दी के सिसोदिया राठौड़ गठबंधन में मेवाड़ का शासक था महाराणा राज सिंह फर्स्ट। चौथा क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित युद्धों का सही कालक्रम चुनिए, सही कूट चुनिए। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। पहले आ जाएगा आपका तराइन का युद्ध, दूसरे नंबर पर खानवा का युद्ध और पहले नंबर पे हल्दी घाटा, हल्दी घाटी का युद्ध। तो इस प्रकार से आप इन युद्धों का जो कालक्रम है उन्हें व्यवस्थित कर सकते हैं। पांचवा क्वेश्चन, सर्वोत्तम विलास गज विलास जवाहर विलास निम्नलिखित में से किस दुर्ग में स्थित है? इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा सर्वोत्तम विलास गज विलास जवाहर विलास सोनारगढ़ दुर्ग में स्थित है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। हवेली चित्रकला किस शताब्दी की देन है? हवेली चित्रकला 19वीं शताब्दी की देन है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। सातवां क्वेश्चन देखेगा, राजस्थान की प्रसिद्ध लोक कला बेवाड़ है। राजस्थान की प्रसिद्ध लोक कला बेवाड़ है, ऑप्शन बी। लकड़ी से निर्मित सिंहासन जिस पर ठाकुर जी की मूर्ति को श्रृंगारित करके बैठाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेगा, दामड़ा आभूषण स्त्रियां शरीर के किस भाग में पहनती हैं? दामड़ा आभूषण स्त्रियां शरीर के किस भाग में पहनती हैं? तो सही जवाब हो जाएगा उंगली में पहनती हैं, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिएगा नमा, स्वर्गीय हिशामुद्दीन किस हस्तशिल्प के सिद्ध हस्त कलाकार थे? स्वर्गीय हिसामुद्दीन उस्त कला के सिद्धहस्त कलाकार थे, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, विवाह के दूसरे दिन वर पक्ष द्वारा नव दंपति के लिए आशीर्वाद समारोह व प्रतिभोज को क्या कहते हैं? विवाह के दूसरे दिन वर पक्ष द्वारा नव दंपति के लिए आशीर्वाद समारोह व प्रतिभोज को हम कहते हैं बड़ार, तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखेगा, मारवाड़ का भूला बिसरा नायक किसे कहा जाता है? इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा मारवाड़ का भूला बिसरा नायक राव गंगदेव को कहा जाता है, तो राव गंगदेव आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन देखेगा, किस विद्वान ने अपनी पुस्तक राजपूत पेंटिंग्स में राजस्थानी चित्र शैलियों का वैज्ञानिक विभाजन किया? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, आनंद कुमार स्वामी ने अपनी पुस्तक राजपूत पेंटिंग्स में राजस्थानी चित्र शैलियों का वैज्ञानिक विभाजन किया। तेरहवां क्वेश्चन देखेगा, सुमेलित करने के लिए बोला जा रहा है, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। अब देखिएगा सुमेलित कैसे कर सकते हैं आप लोग, इस पर ध्यान दीजिएगा। राजस्थान सेवा संघ, इसके संस्थापक थे विजय सिंह पथिक, राम नारायण चौधरी, हरिबाई किकर। इसके बाद आपका आ जाता है देश हितैषिणी सभा, इसके संस्थापक थे महाराणा सज्जन सिंह। इसके बाद वीर भारत सभा, इसके संस्थापक थे केसरी सिंह बारहठ। लास्ट वाला का बचता है सर्व हितैषिणी सभा, इसके संस्थापक थे स्वामी गोपाल दास। तो इस प्रकार से आप लोग इसका जो है मिलान कर सकते हैं। चौदहवां क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म पुस्तक लेखक असंगत है?
तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा किरतार बावनी, कवि ईसरदास। ऑप्शन सी जो है आपका ये करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। वीडियोस पर आप लोगों का बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं मिल रहा है फिलहाल, फिर भी मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करता हूँ, ना तो आप लोग वीडियो को लाइक करते हैं ना शेयर करते हैं। बहुत बुरी बात है। ये वीडियो बनाने में कितनी मेहनत पड़ती है आप लोग नहीं समझेंगे। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म पुरास्थल संबंधित जिला सुमेलित नहीं है? सही जवाब हो जाएगा ओशियाना चित्तौड़गढ़। ऑप्शन सी जो है आपका ये करेक्ट हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म मुद्राएं रियासत सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म मुद्राएं रियासत सुमेलित नहीं है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा विजय शाही बीकानेर, ये सुमेलित नहीं होगा। सत्रहवां क्वेश्चन देखेगा, राम से नहीं संप्रदाय की, राम से नहीं संप्रदाय की रैण शाखा के प्रवर्तक थे। तो राम से नहीं संप्रदाय की रैण शाखा के प्रवर्तक थे संत हरियाव जी। ऑप्शन we जो है आपका ये सही हो जाएगा। लोक कला मंदिर ये कहाँ पर स्थित है? लोक कला मंदिर जो है गाइस ये उदयपुर में स्थित है, तो उदयपुर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा, उन्नीसवां क्वेश्चन, आभानेरी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से विकल्प सही हैं? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यहाँ निर्मित हर्षद माता मंदिर प्रतिहारों के सामंत चौहानों ने बनवाया था। ये वाला सही हो जाएगा। और दूसरा वाला, यहाँ की चांद बावड़ी विश्व प्रसिद्ध है। बीसवां क्वेश्चन देखेगा, बीसवां क्वेश्चन है गाइस कि कुबलय माला में राजस्थान की कितनी भाषाओं का उल्लेख है? कुबलय माला में राजस्थान की कितनी भाषाओं का उल्लेख है? इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा कुल 28 भाषाओं का उल्लेख है। इक्कीसवां क्वेश्चन देखेगा, राजस्थान में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? राजस्थान में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, अवनी लेखरा। देखिएगा गाइस इस वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट है, ये वाला जो क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं इस वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट हमें लग रहा है। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा 18 भाषाओं का उल्लेख है, 28 नहीं होगा 18 हो जाएगा, करेक्ट। ये वाला तो मैंने आपको क्वेश्चन करा दिया है, अवनी लेखरा। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। विवान कपूर किस खेल से संबंधित हैं? तो Vivaan Kapoor rifle, rifle shooting से संबंधित है, तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखेगा, अगला क्वेश्चन है गाइस कि बतूल बेगम का संबंध राजस्थान की किस गायन परंपरा से है? बतूल बेगम का संबंध राजस्थान की किस गायन परंपरा से है? मांड गायन। तो सही जवाब हो जाएगा option C. Rajiv Gandhi fintech digital institute की स्थापना कहां पर की जाएगी? तो Rajiv Gandhi fintech digital institute की स्थापना ये की जाएगी जोधपुर में। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन we. Guys पच्चीसवां क्वेश्चन देखेगा, राजस्थान में महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा संचालित किस योजना का 19 दिसंबर 2021 को शुभारंभ किया गया? I am शक्ति उड़ान योजना बाल बाल विकास विभाग द्वारा इस योजना का 19 दिसंबर 2021 को शुभारंभ किया गया। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन we. छब्बीसवां क्वेश्चन देखेगा, महाराणा प्रताप ने अपनी नवीन राजधानी चावड़ में कब स्थापित की? महाराणा प्रताप ने अपनी नवीन राजधानी चावड़ में वर्ष 1585 में स्थापित की। तो वर्ष 1585 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 राजस्थानी भाषा के लिए किसे दिया गया है? साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 राजस्थानी भाषा के लिए किसे दिया गया है? मीठेश निर्मोही। तो सही जवाब हो जाएगा option C. So guys next question देखेगा अट्ठाईसवां, विश्व के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का शिलान्यास 5 फरवरी 2022 को कहां पर किया गया? विश्व के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का शिलान्यास 5 फरवरी 2022 को कहां किया गया? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा चौक जयपुर में किया गया है। ऑप्शन ए जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, जून 2021 में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत राजस्थान के किस जिले को देश में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ? सही जवाब हो जाएगा डूंगरपुर। ऑप्शन we जो है आपका ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, जयपुर थिएटर फेस्ट का आयोजन जयपुर में कब किया गया? जयपुर थिएटर फेस्ट का आयोजन जयपुर में अप्रैल 2022 में किया गया। इकतीसवां क्वेश्चन देखिएगा गाइस, निम्नलिखित में से किन वनों को अक्सर पृथ्वी ग्रह के फेफड़ों के रूप में जाना जाता है? निम्नलिखित में से किन वनों को अक्सर पृथ्वी ग्रह के फेफड़ों के रूप में जाना जाता है? अमेजन वर्षा वन के नाम से जाना जाता है। तो अमेजन वर्षा वन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बत्तीसवां क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ध्यानपूर्वक आंसर दीजिएगा सभी क्वेश्चंस के। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। तो गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, अग्नाशयी रस में कौन सा एंजाइम होता है जो एमएलसीफाइड वसा को तोड़ता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लाइपेज। पृथ्वी का पलायन वेग है, तो पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है? पृथ्वी का पलायन वेग होता है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर सेकंड प्रति सेकंड। मानव शरीर में किस हार्मोन्स को आपातकालीन हार्मोन्स कहा जाता है? तो मानव शरीर में किस हार्मोन्स को आपातकालीन हार्मोन्स कहा जाता है? सही जवाब हो जाएगा एड्रेनलिन। ऑप्शन सी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्लोन किया जाने वाला पहला स्तनपायी था। क्लोन किया जाने वाला पहला स्तन स्तनपायी था भेड़। अगला क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रति ऑक्सीकारक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रति ऑक्सीकारक नहीं है? सही जवाब हो जाएगा एस्पारेटेम। ऑप्शन डी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। अड़तीसवां क्वेश्चन देखेगा, रक्तचाप और उल्टी जैसी अनैच्छिक क्रियाओं को पश्च मस्तिष्क के किस भाग द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो किस भाग के द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा मेडुला आप ऑब्लोंगेटा। ऑप्शन ए जो है आपका ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, उनतालीसवां क्वेश्चन। उनतालीसवां क्वेश्चन है, कौन सा जीव काला अजार बीमारी का कारण है? कौन सा जीव काला अजार बीमारी का कारण है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा लेशमैनिया और लीशमैनिया काला अजार बीमारी का कारण है, ऑप्शन डी। चालीसवां क्वेश्चन देखेगा, मानव शरीर का सबसे कठोरतम भाग कौन सा होता है? तो मानव शरीर का सबसे कठोरतम भाग होता है दांतों का एनामल, यानी इसको बोलते हैं परत। इकतालीसवां क्वेश्चन देखेगा, कौन सा कथन सत्य है? कथन ए दिए गए हैं और कारण आर दिए गए हैं, ठीक है, ये सही कोड दिए गए हैं, इन्हें पढ़िए और आंसर बताइए क्या आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है इकतालीसवां, ठीक, इकतालीसवां क्वेश्चन है आपका, पढ़िए। तो अगर हम आंसर की अगर हम बात करें तो ए और आर दोनों ही सत्य हो जाएंगे, यानी कि सांबर राजस्थान की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। सांबर झील चौहत्तर डिग्री से पचहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतरों में स्थित है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखेगा तैतालीस, सॉरी बयालीसवां, कौन सा राजस्थान का सबसे बड़ा तापीय विद्युत गृह है? राजस्थान का सबसे बड़ा तापीय विद्युत गृह कौन सा है? इसका नाम है सूरतगढ़ थर्मल। ऑप्शन ए जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तैतालीसवां, भाखड़ा नहर परियोजना के बारे में कौन सा कथन सत्य है? भाखड़ा नहर परियोजना के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो सही जवाब हो जाएगा option C, A B D. A में क्या है? यह पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। बी में क्या है? इसमें हनुमानगढ़ जिले को सिंचाई सुविधा प्राप्त होती है। डी में क्या है? यह 2.3 लाख हेक्टेयर कृषिगत भूमि को सिंचित करती है। करेक्ट हो गया आपका। अगला क्वेश्चन देखिएगा चौवालीसवां, राजस्थान के किन जिलों में लाल व पीली मृदा पाई जाती है? राजस्थान के किन जिलों में लाल व पीली मृदा पाई जाती है? तो सही जवाब हो जाएगा सवाई माधोपुर, सिरोही, भीलवाड़ा, अजमेर में लाल व पीली मृदा पाई जाती है। तो सही जवाब हो जाएगा option D correct answer. So guys next question देखेगा पैंतालीसवां क्वेश्चन सुमेलित करने के लिए बोला जा रहा है और ध्यानपूर्वक देखिएगा आप लोग। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। एक तरफ खान है, दूसरी तरफ खनिज है। तो देखिएगा डेगाना, डेगाना हो जाएगा आपका टंगस्टन से। इसके बाद मांडो की पाल फ्लोरस्पार, फिर इसके बाद झामर कोरडा रॉक फास्फेट और गोठ मंगलोद जिस्पम। इस प्रकार से आप लोग सुमेल कर सकते हैं। छियालीसवां क्वेश्चन देखेगा क्या है, कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा ई ए डी, जलवायु प्रदेश पूर्वी राजस्थान। ऑप्शन ए जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में 0 से 6 आयु वर्ग में न्यूनतम लिंगानुपात किस जिले में था? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए झुंझुनू। अड़तालीसवां क्वेश्चन देखेगा, राजस्थान में प्री कैम्ब्रियन चट्टानों का आधारभूत वर्णन किसके द्वारा किया गया है? तो राजस्थान में प्री कैम्ब्रियन चट्टानों का आधारभूत जो वर्णन है ये किया गया है ए एम हेरोन के द्वारा। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखेगा 49, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। एक तरफ जिला है, दूसरी तरफ अक्षांश देशांतर। ऑप्शन बी आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। मिलान कैसे करना है ये देख लीजिए। बांसवाड़ा का अक्षांश देशांतर कितना है? तेईस डिग्री तीन उत्तर। जैसलमेर, जैसलमेर का है उनहत्तर डिग्री तीस पूर्व। इसके बाद धौलपुर, धौलपुर का है अठहत्तर डिग्री सत्रह पूर्व। इसके बाद गंगानगर, गंगानगर का है तीस डिग्री बारह उत्तर। तो इस प्रकार से आप लोग सुमेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा फिफ्टी वन, सॉरी फिफ्टी, पचास, कौन सा असत्य है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, माही कंचन राजस्थान में चावल की उच्च उत्पादकता देने वाली किस्म है। ये हमारा दूसरा पेपर रहेगा। पहले पेपर में हम लोगों ने 50 क्वेश्चन डिस्कस किए थे और इस पेपर में भी हम लोग 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये हमारा पेपर रहने वाला है पशुधन सहायक का। ये एग्जाम आप लोगों का 4 जून 2022 को हुआ था। तो पहला क्वेश्चन देखेगा, बैराट जयपुर के पास भीम जी की डूंगरी के तल पर दो शिलालेख, बैराट शिलालेख और लघु शिलालेख की खोज की गई। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा अशोक के द्वारा। इस शिलालेख की खोज जो है अशोक के द्वारा की गई। हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। दूसरा क्वेश्चन क्या है? लूनी घाटी डीडवाना बूढ़ा पुष्कर के आसपास स्थित एक महत्वपूर्ण स्थल है। यह निम्नलिखित में से किस युग से संबंधित है? तो ये जो है मध्य पाषाण युग से संबंधित। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। सो गाइस तीसरा क्वेश्चन देखेगा। तीसरा क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सिसोदिया वंश के पूर्वज बने थे? सिसोदिया वंश के पूर्वज कौन बने थे? तो सही जवाब हो जाएगा राणा हमीर। सो गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, चौथा क्वेश्चन क्या है? दिवेर की लड़ाई किसके बीच में लड़ी गई थी? तो दिवेर की लड़ाई राणा प्रताप और अकबर के बीच में लड़ी गई। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका करेक्ट हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन देखेगा। पांचवा क्वेश्चन है गाइस, सवाई माधोपुर के सिवांड गांव में स्थित घुमेश्वर भगवान शिव का डैश ज्योतिर्लिंग है। सवाई माधोपुर के शिवाड़ गांव में स्थित घुमेश्वर मंदिर भगवान शिव का डैश ज्योतिर्लिंग है। सही जवाब हो जाएगा बारवा। छठा क्वेश्चन देखेगा। छठा क्वेश्चन है, बूंदी के तारागढ़ किले का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो बूंदीगढ़ के, बूंदी के तारागढ़ किले का जो निर्माण है ये किया गया था राव राजा बैर सिंह के द्वारा। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सातवां क्वेश्चन, लोक देवता गोगा जी की समाधि गोगा मेड़ी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो लोक देवता गोगा जी की समाधि गोगा मेड़ी राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। तो सही जवाब हो जाएगा हनुमानगढ़ जिला, ऑप्शन डी। आठवां क्वेश्चन देखेगा, झालावाड़ शैली, झालावाड़ शैली की राजपूत पेंटिंग किस राजपूत पेंटिंग स्कूल का हिस्सा है? तो झालावाड़ शैली की राजपूत पेंटिंग जो है ये किस पेंटिंग स्कूल का हिस्सा है? तो सही जवाब हो जाएगा हाड़ौती, ऑप्शन सी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, नौवां क्वेश्चन, मेवाड़ क्षेत्र में प्रसिद्ध गैर लोक नृत्य डैश के अवसर पर किया जाता है। मेवाड़ क्षेत्र में प्रसिद्ध गौर लोक नृत्य जो है किसके अवसर पर किया जाता है? सही जवाब हो जाएगा होली के अवसर पर किया जाता है। ऑप्शन we जो है आपका ये करेक्ट हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन देखेगा, राजस्थान की भाषा के लिए पहली बार राजस्थानी शब्द का प्रयोग किसने किया? राजस्थानी भाषा के लिए पहली बार राजस्थानी, राजस्थानी शब्द का जो प्रयोग है ये किया था जॉर्ज अब्राहिम ग्रियर्सन ने। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन we. ग्यारहवां क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक भवाई शैली में लिखा गया है जो राजस्थान में प्रसिद्ध है? कौन सा नाटक भवाई शैली में लिखा गया है जो राजस्थान में प्रसिद्ध है? तो सही जवाब हो जाएगा जमसा ओडेन, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बारहवां क्वेश्चन देखेगा, रणकपुर जैन मंदिर पाली निम्नलिखित में से किस तीर्थकर को समर्पित है? तो रणकपुर जैन मंदिर पाली ये किस तीर्थकर को समर्पित है? तो सही जवाब हो जाएगा ऋषभनाथ को समर्पित है। क्वेश्चन की निम्न प्रसिद्ध गजल गायकों में से कौन राजस्थान से संबंधित हैं? गजल गायकों में से कौन राजस्थान से संबंधित हैं? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी जगदीश जगजीत सिंह। चौदहवां क्वेश्चन देखेगा, 1818 में अंग्रेजों के साथ संधियों पर हस्ताक्षर करने वाला जयपुर राज्य का शासक कौन था? 1818 में अंग्रेजों के साथ संधियों पर हस्ताक्षर करने वाला जयपुर राज्य का शासक था सवाई जगत सिंह। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। पंद्रहवां क्वेश्चन देखेगा, पंद्रहवां क्वेश्चन, बूंदी किसान आंदोलन के नेता कौन थे? तो बूंदी किसान आंदोलन के नेता कौन थे? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी नैनूराम। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, सोलहवां क्वेश्चन क्या है? भारत की स्वतंत्रता के बाद राजस्थान के गठन के कितने चरण थे? तो भारत की स्वतंत्रता के बाद राजस्थान के गठन के कुल सात चरण थे। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी।
सत्रहवां क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सी महिला राजस्थान से संबंधित हैं जो राजनीतिक जागृति और विकास का हिस्सा थी? कौन सी महिला राजस्थान से संबंधित है जो राजनीतिक जागृति और विकास का हिस्सा थी? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा अंजना देवी चौधरी। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा अठारहवां, एक ही आंदोलन के नेता कौन थे? एक ही आंदोलन के नेता थे मोतीलाल तेजावत। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। उन्नीसवां क्वेश्चन देखेगा, डैश अपने बहुआयामी रूपों जैसे ऊंट की खाल पर मीनाकारी, स्वर्ण मीनाकारी और महलों और हवेलियों में चित्रों उस्ता कला के लिए विश्व प्रसिद्ध है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा बीकानेर। बीकानेर जो है ये प्रसिद्ध है ऊंट की खाल पर मीनाकारी, स्वर्ण मीनाकारी और महलों और हवेलियों में चित्रों उस्ता कला के लिए जो विश्व प्रसिद्ध है, बीकानेर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सो गाइस बीसवां क्वेश्चन देखेगा, भर्तृहरि मेला राजस्थान के किस जिले में लगता है? परीक्षा की दृष्टि से सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। भर्तृहरि मेला राजस्थान के किस जिले में लगता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा अलवर जिला। तो अलवर जिला जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा इक्कीसवां, निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा राजस्थान के साथ साझा नहीं है? निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा राजस्थान के साथ साझा नहीं है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, दिल्ली। दिल्ली जो सी, राजस्थान की सीमा से साझा नहीं करता है। दिल्ली राज्य की सीमा राजस्थान के साथ साझा नहीं करता है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बाईसवां, बनास बेसिन राजस्थान के किस भौगोलिक विभाजन का हिस्सा है? बनास बेसिन राजस्थान के किस भौगोलिक विभाजन का हिस्सा है? तो सही जवाब हो जाएगा पूर्वी मैदान। सी वाला जो ऑप्शन है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, पंचपरदा राजस्थान के किस जिले में स्थित खारे पानी की झील है? पंचपदरा राजस्थान के किस जिले में स्थित खारे पानी की झील है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, बाड़मेर। अगला क्वेश्चन देखेगा चौबीसवां, निम्नलिखित में से कौन सी नदी राजस्थान से होकर नहीं बहती है? कौन सी नदी राजस्थान से होकर नहीं बहती है? सही जवाब हो, हो जाएगा ताप्ती नदी जो है ये राजस्थान से होकर नहीं बहती है। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका करेक्ट हो जाएगा। पच्चीसवां क्वेश्चन देखेगा, पच्चीसवां क्वेश्चन है, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार राजस्थान का कौन सा क्षेत्र ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु का अनुभव करता है? इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, सबसे दक्षिणी क्षेत्र। तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर, अगला क्वेश्चन क्या है? लाल दोमट प्रकार की मिट्टी राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में पाई जाती है? तो लाल दोमट प्रकार की जो मिट्टी है ये राजस्थान के बांसवाड़ा जिले में पाई जाती है। तो बांसवाड़ा जिला जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से किस जिले में राजस्थान का कुल वन आच्छादित क्षेत्र सबसे अधिक है? किस जिले में राजस्थान का कुल वन आच्छादित क्षेत्र सबसे अधिक है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, उदयपुर। अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखेगा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य करौली जिले में स्थित है? कौन सा अभ्यारण्य करौली जिले में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा कैला देवी। तो कैला देवी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनतीसवां क्वेश्चन आप देखेगा, डैश सफारी पार्क जयपुर में एक विशाल और सुंदर सफारी पार्क है जो तेंदुआ देखने के लिए लोकप्रिय है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी झालाना। तो झालाना आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी क्वेश्चन देखिएगा, तीसवा, निम्न में से कौन राजस्थान का राजकीय पुष्प है? राजस्थान का राजकीय पुष्प कौन सा है? बहुत ही सिंपल है, आसानी से आप बता सकते हैं। तो राजस्थान का राजकीय पुष्प हो जाएगा रोहिड़ा। इकतीसवां क्वेश्चन देखेगा, राजस्थान सरकार ने जयपुर, उदयपुर और जोधपुर के वायु गुणवत्ता सूचकांक के बारे में जानकारी साझा करने के लिए मोबाइल एप्लीकेशन डैश लॉन्च किया है। कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया है? इस एप्लीकेशन का नाम है राजवायु। तो राजवायु जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए। बत्तीसवां क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन राजस्थान में मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन राजस्थान में मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, जैविक खेती। जैविक खेती आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा तैतीसवां, आईसीएआर द्वारा राजस्थान कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? तो आईसीएआर द्वारा राजस्थान के कुल 10 कृषि जलवायु क्षेत्रों में जो है विभाजित किया गया है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी 10। चौंतीसवां क्वेश्चन, 2019 के अनुसार भारत में ऊन उत्पादन में राजस्थान का कौन सा स्थान है? 2019 के अनुसार भारत में ऊन उत्पादन में राजस्थान का पहला स्थान है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए।
सो गाइस पैंतीसवां क्वेश्चन देखेगा, भाखड़ा नांगल नहर परियोजना डैश के बीच संयुक्त परियोजना है। भाखड़ा नांगल नहर परियोजना जो है गाइस ये राजस्थान, पंजाब और हरियाणा की संयुक्त परियोजना है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। छत्तीसवां क्वेश्चन देखेगा, कुंवरसेन लिफ्ट नहर डैश किस शहर को मीठे का पानी उपलब्ध करा रही है? तो कुंवरसेन लिफ्ट नहर जो है ये बीकानेर को मीठा पानी जो है वो उपलब्ध करा रही है। तो बीकानेर जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखेगा सैंतीसवां, जाखम बांध राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर बात हो रही है जाखम बांध की। तो जाखम बांध राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो जाखम बांध राजस्थान के प्रतापगढ़ जिले में स्थित है। तो प्रतापगढ़ जिला जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अड़तीसवां क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से किस स्थान पर राजस्थान का सबसे बड़ा थर्मल पावर स्टेशन है? किस स्थान पर राजस्थान का सबसे बड़ा थर्मल पावर स्टेशन स्थित है? तो सही जवाब हो जाएगा झाबड़ा। जो बच्चे ये वाला ऑप्शन बता रहे हैं सभी बच्चे करेक्ट हो जाएंगे। सो गाइस उनतालीसवां क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से राजस्थान में लंबाई की दृष्टि से सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? राजस्थान में लंबाई की दृष्टि से सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच इकहत्तर वी। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। चालीसवां क्वेश्चन देखेगा, राजस्थान में टंगस्टन कहाँ पाया जाता है? तो राजस्थान में टंगस्टन जो है गाइस ये पाया जाता है नागौर में। तो नागौर जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, चिकित्सा के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? चिकित्सा के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो सही जवाब हो जाएगा हिपोक्रेट्स को जाना जाता है। सही जवाब हो जाएगा हिपोक्रेट्स। बयालीसवां क्वेश्चन देखेगा, जब संक्रामक रोग महामारी किसी देश में असामान्य रूप से बड़े आकार में पहुंच जाती है या कई देशों या महाद्वीपों में फैल जाती है तो इसे क्या कहा जाता है? सो गाइस इसे कहा जाता है पेंजूटिक या महामारी रोग। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, क्योंकि आप लोगों का बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं मिल रहा है गाइस। ना तो वीडियो पर ज़्यादा कुछ खास लाइक आ रहे हैं। मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करता हूँ, देखिए ना तो मैं आप लोगों से कोई पैसा लेता हूँ, ना मैं आपको अपना कोर्स बेचता हूँ। मैं आपको डेली वीडियो अपलोड कराता हूँ। एक वीडियो बनाने में कितनी मेहनत पड़ती है ये आप लोग खुद समझ सकते हैं। चालीस चालीस मिनट के वीडियो, तीस तीस मिनट की वीडियो बनाने में कितनी मेहनत पड़ती है ये आप लोग नहीं समझ पाएंगे। तो गाइस सपोर्ट करिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा। मैं लगभग सीटी के लगभग ये मान के चलिए 20 से 22 वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूँ और सभी वीडियोस पर रिस्पांस जो है आप लोगों का ये मान के चलिए जीरो परसेंट रिस्पॉन्स आ रहा है। तो गाइस सपोर्ट करिए आप लोग, आप लोगों के सपोर्ट की हमें बहुत ज़्यादा ही आवश्यकता है। सपोर्ट करिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।